अभी हम लोग जो क्वेश्चन डिस्कस करने जा रहे हैं, ये आपने अभी जो दो दिन पहले एस एन वन रिएक्शन का जो टॉपिक पढ़े थे उससे रिलेटेड मैंने कुछ प्रैक्टिस न्यूमेरिकल्स लिए थे, ये उन क्वेश्चंस में से एक है, ठीक है। इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में मैंने ये कहा था कि इसका करेक्ट आंसर होगा सी, और अकॉर्डिंग टू श्रेयन इसका करेक्ट आंसर है ए, जो ऑब्वियसली नहीं है, ठीक है। बट कैसे है ये उस चीज़ को समझाने के लिए, क्योंकि उस इंसान का जो डाउट आया है वो जेन्युइन है और किसी और को भी डाउट आ सकता है, बट मैं जैसे कि जानती हूँ बाकी लोग तो मुंह खोलेंगे नहीं, पता नहीं क्यों, उनको अपनी पढ़ाई से पता नहीं प्यार है कि नहीं, I just don't know, या उनको सब आ जाता है, बहुत अच्छी बात है अगर ऐसा है तो। तो ऐसे में उसके साथ साथ बाकियों का भी भला हो रहा है। पहली बात तो थैंकफुल टू श्रेयन, जिस इंसान ने सिर्फ मेरे कहे हुए पर कि इसका करेक्ट आंसर सी आएगा इस बात पे ट्रस्ट नहीं किया, उसने उसको सॉल्व करके देखा और जब उसने सॉल्व करके देखा तो उसको डाउट रेज हुआ। ऐसे में क्या होता अगर वो ट्रस्ट कर लेता हाँ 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 रिंग एक्सपैंड होगी, तो उसने दिमाग को उसको क्यूरियोसिटी आई कि पहला वाला क्यों नहीं, मैं पहला वाला बना के तो देखूं जरा। तो उसने भी अपना अटेम्प्ट भी भेजा है कि देखो मैंने ऐसा किया बट मेरे अकॉर्डिंग तो आंसर ए आ रहा है। तो हम समझेंगे कि आखिर क्यों इसका आंसर ए नहीं है और इसका आंसर सी क्यों है, ठीक है। चलो तो मान लेते हैं ये श्रेयन के अटेम्प्ट को बाद में देखेंगे, पहले मैं सिखा देती हूँ कि कैसे किया है क्वेश्चन। ये क्वेश्चन आपके पास इस तरीके की एक रिंग है और ऊपर में एक आइसोप्रोपाइल टाइप का एक शेप बना है और यहाँ पे ब्रोमीन है। सबसे पहली स्टेप बोलो क्या होगी, आप लोगों को कार्बोकैटायन क्रिएट करना है। करिए कार्बोकैटायन, ये आप लोगों के रिंग वैसी की वैसी, यहाँ पर ये शेप और यहाँ पर ये पॉजिटिव चार्ज। अब तुम तो जानते हो कि जब भी हमें रिंग को एक्सपैंड करना होता है हम लोगों को नंबरिंग करनी होती है, वन टू थ्री। मैंने ऑलरेडी सिखाया है कैसे करते हैं, सो मैं इस वीडियो में नंबरिंग सिखाने के लिए नहीं हूँ, मैं सिर्फ श्रेयन का डाउट सॉल्व करने के लिए हूँ। तो इन केस अगर किसी को नहीं आता है कार्बोकैटायन की एक्सपेंशन कैसे करते हैं रिंग का, तो सीखो, बहुत ज़रूरी है। इसको देंगे वन, इसको देंगे टू। अगर मैं होती तो मैं नीचे की तरफ थ्री देती, बट सिंस श्रेयन ने थ्री अपना यहाँ पर दिया है तो मैं भी उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे थ्री दे रही हूँ, अदरवाइज मैं नीचे देती। मैं अगर पर्सनली अपना ओपिनियन बताऊँ तो क्या होगा, ये देखो ये यहाँ पर शिफ्ट हो जाएगा, उसके बाद यहाँ पे क्या होगा आप लोगों के टू और थ्री के बॉन्ड टूटेगा और वन और थ्री के बीच का ये बॉन्ड बनेगा, ठीक है। चलो बताओ ये चीज़ कैसी दिखने वाली है आफ्टर that, मतलब ये चीज़ अब कैसी दिखेगी आपकी। मान लेते हैं ये सेकेंड पोजीशन, सेकेंड पोजीशन से एक नीचे की तरफ आए, फिर लेफ्ट की तरफ गए, फिर ऊपर की तरफ गए, third, this is third, this is second. Second और थर्ड को आप जोड़ मत देना क्योंकि वो टूट चुके हैं। सेकेंड से इस तरफ बोलो कौन है, आप लोगों का वन है। वन से बोलो ऊपर की तरफ कौन है, एक एंटीना है।
Is it clear? Okay. और वन और थ्री को ज्वाइन किया गया, यानी कि ऐसा। अब ये आप काउंट करिए कितने कार्बन का हुआ, एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, चार कार्बन, पाँच कार्बन, पाँच कार्बन का हुआ है। तो ऐसा राक्षस नुमा पाँच कार्बन का स्ट्रक्चर बनाने से बेटर है कि इसको मैं ऐसा बना दूँ, ये साइक्लोपेंटेन है ना। ओके, साइक्लोपेंटेन की कोई, अच्छा सेकंड पोजीशन पे कार्बोकैटायन है, sorry I forgot to draw. Let's say ये सेकंड पोजीशन है और मैंने यहाँ पे कार्बोकैटायन दे दिया, और लेट से ये फर्स्ट पोजीशन है और यहाँ पे एक एंटीना है। अब देखो हुआ क्या, श्रेयन ने इसी पर्टिकुलर पोजीशन पे न्यूक्लियोफाइल यानी कि OH नेगेटिव चिपका दिया और श्रेयन का आंसर आ रहा है ऑप्शन नंबर वन यानी कि ये। क्या ये चीज गलत है क्या? नहीं, ये चीज करेक्ट है, बट ये जो प्रोडक्ट है ये माइनर क्वांटिटी में है। अगर ये प्रोडक्ट माइनर क्वांटिटी में है इसका मतलब रिएक्शन में मेजर रहा होगा कुछ ना कुछ, तो इसका मेजर क्या हो सकता है? मेजर देखो ये हो सकता है कि रिंग एक्सपेंशन के बाद कार्बोकैटायन और फर्दर खुद को रीअरेंज नहीं करेगा, ऐसा किसने कहा है तुमको? अगर रिंग एक्सपैंड होने के बाद भी फर्दर रीअरेंजमेंट के चांसेस दिखते हैं तो वो करेगा। जैसे कि यहाँ ये कितने डिग्री का है, टू डिग्री का है, और देखो ये कितने डिग्री का है, थ्री डिग्री का है, दिख रहे हो? तो इसका मतलब कि अब ये कार्बोकैटायन खुद को रीअरेंज करेगा। इस पर्टिकुलर पोजीशन पे जो चीज आपको नहीं दिख रही है वो कौन है, हाइड्रोजन है। तो बताओ क्या होता है, हाई ये पॉजिटिव चार्ज यहाँ चला जाएगा और उसके बदले हाइड्रोजन यहाँ आ जाएगा, समझ रहे हो? यानी कि ये सिचुएशन आपको कुछ इस तरीके की दिखेगी, ये फर्दर रीअरेंज हुआ, ठीक है, ये फर्दर रीअरेंज हुआ। तो अगर तुम्हें ऐसा लगता है कि रिंग एक्सपेंशन या रिंग कॉन्ट्रैक्शन के बाद, कॉन्ट्रैक्शन को तो नहीं लाते चलो बीच में, एक्सपैंड होने के बाद फर्दर रीअरेंजमेंट नहीं होगी तो ये गलत है, ये फर्दर रीअरेंज होगा। ये देखो ऐसे ऊपर वाला एंटीना वैसे का वैसी, वहाँ पहुँच गया पॉजिटिव चार्ज और वो ग्रीन वाला हाइड्रोजन पहुँच गया पॉजिटिव की जगह। हाइड्रोजन को ड्रॉ करके क्या मिलेगा तुमको? और अब तुम न्यूक्लियोफाइल यहाँ पे अटैक करवाओ पॉजिटिव पर, तो ये चीज दिखेगी आप लोगों के पास। देखो अरे यार ये दिखेगी कुछ ऐसे, ये एंटीना और ये OH। See, this is your option number C and this is your option number A. And since it is more stable product, it would be in major quantity. और अगर सिंगल चॉइस ऑप्शन आपको दिया जाए और क्वेश्चन में बोला ना जाए कि आपका, अ, मेजर बताना है कि माइनर बताना है, तो आपको मेजर ही बताना होगा, ठीक है। अब देखते हैं हमारे बाबू श्रेयन का अटेम्प्ट क्या था। देखो उसने भी किया था, उसने कार्बोकैटायन क्रिएट किया था, ये उसकी स्टेप सही थी। उसने वन टू थ्री किया, ये भी उसकी स्टेप सही थी, और उसने इसका प्रोडक्ट बना लिया, ये भी सही था, बट ये कैसा है, माइनर, ठीक है। ये वाली स्टेप के बाद, ये वाली स्टेप के बाद कार्बोकैटायन क्या क्रिएट हो रहा है, ये यहाँ पे ये बेसिकली एक टू डिग्री कार्बोकैटायन है और यहाँ पे देखो थ्री डिग्री है, तो ये खुद को फर्दर रीअरेंज करेगा, यहाँ पर इसका ये करेक्शन था, ठीक है, बस खत्म, यही इसका डाउट था। तो मैं तो उसमें यही कहूंगी कि अगर तुम लोगों के कोई डाउट्स आते हैं तो उसको बताऊँ, अपन उससे बातचीत करेंगे, उसी के लिए अपन यहाँ पर हैं, ठीक है। अदरवाइज वीडियो कंटेंट तो तुम्हें यूट्यूब में पचासों सौ मिल जाएंगे, बहुत सारे लोगों के मिल जाएंगे, इवन बेटर देन मेरे से, मेरे से बहुत ज़्यादा बेटर लोगों के मिल जाएंगे। तो इसीलिए तुम्हारा काम इस पर्पज़ के लिए मैं यहाँ हूँ, वीडियो डिलीवर करने के लिए नहीं हूँ, ठीक है। अदरवाइज तुम सर्च करो S N one mechanism YouTube पे, कितनी सारी मिल जाएंगी, फिर उसके लिए थोड़ी ना बैठे हम लोग। अच्छा, अभी इसमें क्वेश्चन की शीट शेयर की गई थी, अगर तुम लोगों का एस एन वन पे कमांड अच्छी हो गई है तो शीट को सॉल्व कर लो, उससे एटलीस्ट तुम्हें ये पता चल जाएगा कि कहाँ पे तुम्हारा कैसा स्टैंड है, कैसा है कैसा नहीं है। और दूसरी चीज़, आपको कम से कम ये भी पता चल जाएगा कि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में कंसेप्ट का आप रिकॉल रख पा रहे हो कि नहीं रख पा रहे हो, छोटे छोटे देर के लिए भी, ताकि तुम अपने आप को इम्प्रूव कर सको या क्या कर सको, वो आइडिया हो जाएगा। आंसर की मैंने इस बार उसी में शेयर कर दी है ताकि आंसर की, की सरदर्दी मेरे पास ना हो।